हेलो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मात्र एक महीने में board exam की तैयारी कैसे करें। मात्र एक महीने में जो आपका टाइम बचा हुआ है, एक महीने से कम समय बचा है, लेकिन मैं एक महीने लेकर चल रहा हूँ। एक महीने में board exam की तैयारी कैसे करें। अभी तक आप लोगों ने कुछ नहीं पढ़ा, यानी किताब को छुआ भी नहीं है, तो आप कैसे करेंगे तैयारी board exam में। ये पांच तरीका जो है आपको क्या है टॉपर बना देगा, जो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। कमज़ोर छात्र यानी कमज़ोर विद्यार्थी जितने भी हैं, आज के इस वीडियो को पूरा देखेंगे। इनमें हम आपको पांच तरीका बताने वाले हैं जिसमें क्या है आप काफ़ी अच्छा मार्क्स लेकर आओगे एक महीने में तैयारी करके। तो वीडियो को पूरा आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। कमज़ोर स्टूडेंट के लिए आज का ये वीडियो पूरा है। सबसे पहला जो आपका तरीका है, सबसे पहला क्या तरीका है, टाइम टेबल बनाओ। सबसे बेस्ट तरीका यही है, क्योंकि भैया आप टाइम टेबल नहीं बनाओगे, आपको ये नहीं पता है कि हमें कितना टाइम देना है अपने स्टडी पर, फिर उसके बाद में बाकी कामों को। तो अपना एक शेड्यूल बना लीजिए, अपना एक टाइम टेबल बना लीजिए कि हमें टाइम टेबल से काम करना है, क्योंकि जो बचा हुआ आपका दिन है ये टाइम टेबल पर ही बनाकर ही आप क्या है सफल हो पाएंगे, फालतू चीज़ें कर कर बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पर देखिए, अपने हिसाब से सबसे पहले आप टाइम टेबल बनाओ। हमने टाइम टेबल का एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा हूँ जिसमें हमने बताया कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, कैसे आपको टाइम को मैनेज करना है, कैसे आपको स्टडी करना है, जिसमें क्या है आपका सारा स्टडी भी हो जाए और जो कुछ आप करना चाहते हो आप बचे हुए टाइम में कर सकते हैं। तो क्या है अपना एक टाइम टेबल बना लीजिए, और नहीं बनाना आता तो आप क्या है वीडियो सर्च कर लीजिएगा, आपको हमारे चैनल पर वीडियो मिल जाएगा, हमने टाइम टेबल वाला बना रखा है। उसके बाद में देखिए सेट योर गोल। अभी तक आपका भैया गोल ही डिसाइड नहीं है कि हमें कितना परसेंट लाना है। कुछ को क्या है सिर्फ पास ही होना है, क्या है वो कह रहे हैं कि सर हम पास ही हो जाएं, हमें कुछ नहीं करना है। कुछ को क्या है 80% लाना है, कुछ स्टूडेंट को 85 लाना है, कुछ स्टूडेंट को 95% लाना है और कुछ स्टूडेंट को 75% लाना है। तो सबसे पहला एक अपना गोल सेट कर लीजिए कि हमें इतना परसेंट लाना है। जिनको पास होना है तो वो तो पास हो जाएंगे आज के इस वीडियो को देखने के बाद में। एक महीने में तैयारी करने का सबसे बेस्ट तरीका है कि सबसे पहले अपना एक क्या है टाइम टेबल आप बना लीजिए, अपने हिसाब से बना लीजिए। टाइम टेबल से जब आप काम करेंगे तभी आप जाकर सफल हो पाएंगे, फालतू चीज़ें कर कर बिल्कुल भी नहीं। तो टाइम टेबल आप बना लीजिए और अपना एक गोल सेट कर लीजिए कि हमें इतना परसेंट लाना है। उसके बाद में देखिए क्या है दूसरा है, ये सबसे ज़्यादा आजकल का जो युवा है, यानी आप लोग भी यही सर्वे कर रहे होंगे, क्या सभी यही क्या है टाइम बर्बाद कर रहे होंगे। टाइम किस चीज़ पर बर्बाद कर रहे हैं, रील देखने में, इंस्टाग्राम रील हो गया, यूट्यूब यहाँ पर देखिए शॉर्ट वीडियो हो गया, यानी जो यूट्यूब शॉर्ट वीडियो हो गया, व्हाट्सअप हो गया, व्हाट्सअप पर चैटिंग फैटिंग जो भी वगैरह व्हाट्सअप पर बात करने में। उसके बाद में क्या है फोर्थ नंबर हमारा इंस्टाग्राम हो गया। इंस्टाग्राम पर काफ़ी विद्यार्थी को मैंने देखा है दिन ऑनलाइन रहते पूरा दिन, पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं, वीडियोज ही देखते रहते हैं काफ़ी, लेकिन क्या उसमें वो टाइम बर्बाद होता है। अब आपका क्या है कम समय बचा है और काफ़ी अच्छा मार्क्स लाना है और पास भी होना है, तो आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, पढ़ना तो पड़ेगा। ये नहीं है कि आप बिना पढ़े कुछ कर सकते हैं।
पढ़ने, जब आप पढ़ेंगे तभी आप जाकर कुछ को सफलता, यानी आपको कुछ सफलता मिलेगी। तो ये जो टाइम बर्बाद आप कर रहे हैं इसको क्या है, ये नहीं कि आप इस पर समय नहीं दीजिए, देखिए इस पर ध्यान बहुत कम दीजिए, ये नहीं कि छोड़ ही दीजिए, लेकिन टाइम दीजिए। एक अपना जो टाइम टेबल है वो आप बना लीजिए कि हमें इतना समय, यानी हमें क्या है 7 से 8 घंटा क्या हमें रोज़ पढ़ना है, फिर 1 घंटे क्या है हमें ये सारी चीज़ें करनी, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, फिर ट्विटर या जो भी रील वगैरह है, इसको आपको क्या है एक समय बना लीजिए कि हमें 1 घंटा इस पर देना है और 7 से 8 घंटा अब हमें पढ़ाई करना है, क्योंकि अब आपको क्या है जमकर पढ़ाई करनी पड़ेगी तभी आप जाकर सफल होंगे। समझ में आ गया? और अच्छे मार्क्स लाना है तब तो आपको और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तीसरा देखिए रिवीजन। देखिए अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या है आपको रिवीजन करना है। अब आपका सिलेबस का टाइम जा चुका है, क्या जो सिलेबस है वो टाइम जा चुका है। सिलेबस जिन्होंने, जिन विद्यार्थी ने कंप्लीट कर रखा है उनके लिए तो अच्छी बात है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी वो तैयार करेंगे तो वो क्या है काफ़ी अच्छा स्कोर करेंगे। 95% लाना उनके लिए क्या है मुश्किल नहीं है। लेकिन जिन्होंने क्या है सिलेबस को नहीं पढ़ा है उन्होंने वो क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को क्या है ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें। रिवीजन आप कब करेंगे, यानी रिवीजन काफ़ी विद्यार्थी का डाउट रहता है कि सर मैं रिवीजन कब करूँ, रिवीजन करने का बेस्ट टाइम क्या है। तो यहाँ पर देखिए जो पढ़े उसका रिवीजन करें सुबह 4 बजे। देखिए 4 बजे, 3:30 बजे, 5 बजे, तो आपको क्या है इसमें इस टाइम पर क्या है आपको रिवीजन करना है। देखिए जरूर करें प्रश्न को उत्तर, जो 4 बजे आप उठेंगे सुबह ना, तो सुबह आपका जो माइंड है वो फ्रेश रहता है। क्या कीजिए आप सुबह मॉर्निंग में उठिए, सुबह मॉर्निंग में क्या है 4 बजे आप या 3:30 बजे उठेंगे। सबसे पहले क्या आप बिस्तर को छोड़िए, बिस्तर को छोड़ने के बाद में अपना मुँह धुलिए, मुँह धुलने के बाद में क्या है पूछिए, उसके बाद में विद्या क्वेश्चन को क्या है प्रणाम कर कर आप रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए। आपको क्या है माइंड फ्रेश रहेगा, वहाँ पर आपको क्या है नेगेटिव थॉट्स भी ज़्यादा नहीं आएंगे और क्या है क्वेश्चंस का आंसर जो है जल्दी जल्दी आपका याद होगा, यानी जो प्रश्न है उत्तर ये जल्दी से जल्दी आपका याद होगा जब मॉर्निंग में पढ़ेंगे, क्योंकि माइंड जो आपका माइंड है दिमाग वो आपका फ्रेश रहता है मॉर्निंग के समय। तो जल्दी जल्दी क्वेश्चन और रिवीजन करने से ही आप जफल क्या ज़्यादा से ज़्यादा सफल होंगे। जो आपका टाइम टेबल है, देखिए हर एक जैसे जो आपका वीक सब्जेक्ट है, मैं आपको टाइम भी बता देता हूँ, जो आपका वीक सब्जेक्ट है इस पर आप 2 घंटे ज़रूर दीजिए। जो वीक सब्जेक्ट है उस पर आप 2 घंटे ज़रूर दीजिए, जो आपका थोड़ा स्ट्रॉन्ग है तो उस पर 1.5 घंटा या 1 घंटा दीजिए। और उसमें भी आपको जैसे 4 तरह के प्रश्न होते हैं मिनिमम सभी विद्यार्थी में, बहुविकल्पीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, तो 10 मिनट, फिर उसके बाद में क्या 20 मिनट, किसी पर 20 मिनट, फिर 10 मिनट। तो जैसे 10 मिनट आपको क्या किस पर देना है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर, फिर 10 मिनट आपको वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पर, 20 मिनट आपको लघु और 20 मिनट आपको क्या है दीर्घ उत्तरीय पर। तो 60 मिनट आपका 1 घंटा इसमें कंप्लीट हो जाएगा। मान लीजिए आप 1.5 घंटा एक सब्जेक्ट पर देते हैं तब भी आपको क्या है ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करना है जी। चौथा क्या है, चौथा है टॉपिक तैयार करो। देखिए टॉपिक वाला वीडियो जो हमने ऑलरेडी बना रखा हूँ, हर एक सब्जेक्ट का बना रखा हूँ। काफ़ी विद्यार्थी करते हैं कि सर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए, तो भैया आप लोगों के लिए वो यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए वही है। उसमें हमने थ्री, थ्री टाइप के क्वेश्चन बता रखा हूँ। एक आपका बहुविकल्पीय प्रश्न, दूसरा लघु उत्तरीय प्रश्न, तीसरा विस्तृत उत्तरीय जिसको हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न कहते हैं। तो वो टॉपिक वाले वीडियो में मिल जाएगा और हर एक सब्जेक्ट का हमने टॉपिक बना रखा हूँ, टॉपिक वीडियो बना रखा हूँ। जिनको सिर्फ पास होना है, जिन भी विद्यार्थी को क्या है सिर्फ पास होना है, वो टॉपिक वाला पार्ट वन के पार्ट क्या है, पार्ट वन वीडियो भी होगा, पार्ट टू वीडियो भी होगा, तैयार कर लेंगे, वो पास हो जाएंगे। लेकिन जिनको अच्छे मार्क्स लाना है वो टॉपिक भी तैयार करना है और जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर भी बताता हूँ उसको भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा तैयार करना है। समझ में आ गया? अब देखिए टॉपिक कैसे तैयार करेंगे, उसका आप शॉर्ट नोट्स बनाइए, यानी पढ़िए, उसका आप छोटा-छोटा नोट्स बना लीजिए, छोटा-छोटा क्वेश्चन का। उसके बाद में दूसरा क्या है, क्वेश्चन बैंक से। अब आपको क्या है समय, अब आपका सिलेबस वाला जैसा कि मैंने बताया जा चुका हूँ, तो अब क्या है आपको सिलेबस नहीं पढ़ना है, क्वेश्चन बैंक से पढ़ना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़िए। मॉडल पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा तैयार कीजिए, हम मैं भी तैयार करा रहा हूँ, आप लोग देख ही रहोगे। उसके बाद में क्या है, आप क्वेश्चन बैंक में, आपकी बुक में, और जो पिछले साल का, यहाँ पर देखिए चौथा नंबर की प्रीव्यू ईयर पेपर जो फिर पिछले थ्री साल का है उसका भी आप सोल्यूशन कीजिए, उसको भी आप हल कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रीव्यू पेपर को हल करेंगे पिछले साल का, जो तीन साल के, हालांकि ये सब्जेक्ट क्या है, सिलेबस जो चेंज होता रहता है हर एक सब्जेक्ट का, लेकिन आप जब आप क्या है थ्री ईयर का पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज होगा कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कैसे पेपर आएगा। और उससे क्या है, देखिए जब आप मॉडल पेपर और प्रीव्यू ईयर पेपर हल करते हैं तो तीस से चालीस परसेंट आपका क्वेश्चन इन्हीं सबसे कंप्लीट हो जाता है। बाकी का आपका सिक्सटी परसेंट जो होता है वो आपको लिखित देना होता है, जो कि आपने याद किया हो, जो आपने तैयार किया है। समझ में आ गया? तो शॉर्ट नोट्स बनाइए, क्वेश्चन बैंक से ज़्यादा से ज़्यादा याद कीजिए। मॉडल पेपर जो है मैं तैयार करा रहा हूँ, आप लोग भी तैयार कीजिए आपके बुक में और आपके क्वेश्चन बैंक में थ्री थ्री मॉडल पेपर दिए होते हैं, उसको तैयार कीजिए, उसके क्वेश्चन आंसर को हल कीजिए। प्रीव्यू ईयर पेपर भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, सर्च कीजिएगा जो भी चाहिए होगा। अब देखिए हर एक सब्जेक्ट का जो हमने टॉपिक तैयार रख कर रखा हूँ, आप जाकर देखेंगे हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट भी है जो कि हर एक सब्जेक्ट का प्लेलिस्ट है, जाकर आप चेकआउट करेंगे आपको तैयारी का मिल जाएगा। और तैयारी जब आप वो सारे टॉपिक को तैयार कर लेंगे तो आपको 95 लाने से कोई भी नहीं रोक सकता प्यारे विद्यार्थी। समझ में आ गया? तो टॉपिक ज़्यादा से ज़्यादा तैयार कीजिए। उसके बाद में देखिए क्या है, पांचवा है वीक में टेस्ट, यानी आपको हर एक संडे के दिन, देखिए आपका क्या है, एक वीक में सेवन डेज होते हैं, सात दिन होते हैं। सात दिन में आप छः दिन क्या है स्टडी और रिवीजन में निकाल दीजिए अपना एक क्या है संडे के दिन, क्योंकि भैया संडे के दिन काफ़ी विद्यार्थी हमारे हैं मूवी देखने लगते हैं, उसके बाद में घूमने फिरने लगते हैं, तो घूमने फिरिए, लेकिन अब क्या है टाइम बहुत कम बचा है तो उसमें तैयारी आपको अच्छी करनी है। पास होना है तो जो हमने बताया टॉपिक वाला तैयार कर लेंगे तो पास हो जाएंगे, लेकिन क्या है जिनको अच्छे मार्क्स लाना है उनके लिए क्या है तैयारी में अब अच्छे से लग जाना है। क्या है जाना इधर उधर घूमना फिरना, उसके बाद में क्या है टाइम वेस्ट करना उनके लिए क्या है ये पॉसिबल नहीं है। टाइम वेस्ट करेंगे तो क्या है काफ़ी अच्छे मार्क्स नहीं ला पाएंगे। तो हफ्ते में आपके सात दिन होते हैं तो छः दिन तो आप स्टडी और रिवीजन में निकाल दीजिए पढ़ाई में, एक दिन जो आपका संडे बचता है, संडे वाला दिन यानी इतवार वाला दिन, उसको आप क्या क्या कीजिए, अपनी जो भी सब्जेक्ट आपने तैयार किया है, मान लीजिए आपने जियोग्राफी को तैयार किया है, हिंदी को तैयार किया है, तो उस दिन अपना टेस्ट लीजिए कि हमने जो तक अभी तक यानी जो हमने छः दिन पढ़ाई की है, क्या मुझे आती है या वैसे ही मैं पढ़कर क्या भूल जाता हूँ। तो उसको क्या आपको तैयार करना पड़ेगा, यानी जो आपका संडे टेस्ट लेना, अपना टेस्ट, जिस तरह से आपके टीचर टेस्ट लेते हैं हर एक वीक में कि आप क्या है हमने इतना पढ़ाया, आप लोगों को पता है या याद किए हैं या वैसे ही भूल जाते हैं। तो टेस्ट अपना लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसी से आपका अंदाज़ा लग जाएगा कि आप कितने क्या स्ट्रॉन्ग हैं, कितने आपके यानी कितनी परसेंट आपकी तैयारी हो चुकी है। समझ में आ गया। तो संडे का आपका देखिए, संडे को अपना क्वेश्चन को तैयार किए और टेस्ट जरूर दीजिए। क्वेश्चंस को क्या है ज़्यादा से ज़्यादा तैयार कीजिए और अपना टेस्ट जरूर दीजिए। समझ में आ गया। इसी के दिन आप टिप्स और कॉपी वापी वाला जो वीडियो है ये आप देख लीजिएगा, कॉपी कैसे लिखी जाती है। संडे के दिन आप सारे चीज़ें कर लीजिए। समझ में आ गया। टॉपर इसी तरीके से 95% लाता है, वो कुछ करता नहीं है, क्या है वो कुछ भी नहीं करता है। टॉपर तरीका क्या होता है, कॉपी लिखने का तरीका। दूसरा क्या है, एग्जामिनर का माइंडसेट उसे पता होता है, कॉपी कैसे लिखी जाती है, राइटिंग कैसी है, उसके बाद में क्या क्वेश्चन का आंसर कैसे प्रेजेंट करना है, यही टॉपर करता है और कुछ भी नहीं करता वो अलग। समझ में आ गया। वो भी इंसान ही है, वो रोबोट तो है नहीं कि वो टॉपर हो गया है, लेकिन उसके अंदर क्या है, एक माइंडसेट होता है। माइंडसेट क्या होता है कि हमें 95 लाना है, तो उसके लिए वो मेहनत करता है। ये नहीं कि अब वो रील देखने लग गया है, चार से पाँच पाँच घंटे वो रील देखने लगे। इसे ये करना शुरू कर दो, यानी अभी तक आपने कुछ भी नहीं किया है तो अभी से करना क्या है, स्टार्ट कर दो। देखिए ये वीडियो काफ़ी विद्यार्थी छोड़कर चले भी गए होंगे, लेकिन आप लोग क्या है बहुत लकी इंसान है जो ये वीडियो देख रहे हैं और हमारे बताए गए जितने भी तरीके हैं यदि आप फॉलो कर देते हैं तो मैं गारंटी लेता हूँ आप फेल कभी नहीं होंगी। ये जितने भी हमारे तरीके बताए गए हैं, ये फेल वाला जो शब्द है ये कट जाएगा, पास वाला शब्द आ जाएगा। समझ में आ गया, जब आप ये सारी चीज़ें फॉलो करते हैं तो देखिए सबसे पहले आप क्या सेल्फ स्टडी अब स्टार्ट कर दो, सेल्फ स्टडी करना स्टार्ट कर दो। क्वेश्चन बैंक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना स्टार्ट कर दो। मॉडल पेपर देखिए, मॉडल पेपर ज़्यादा से ज़्यादा हल करो, उससे क्या है, जैसा कि हमने बताया 30 से 40% क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर से ही तैयार हो जाते हैं। और सही से रिवीजन, देखिए रिवीजन काफ़ी विद्यार्थी करते हैं, क्या है वो रिवीजन कर रहे हैं, सुबह आप मॉर्निंग में रिवीजन कर रहे हैं तो फ़ोन बिल्कुल भी मत उसमें अलाउ कीजिए, फ़ोन मत अलाउ कीजिए, सही से रिवीजन नहीं हो पाएगा। तो सही से रिवीजन कीजिए, फ़ोन मत रखिए, पानी रख लीजिए, मुंह धुल लीजिए, अच्छे से रिवीजन बैठकर पढ़ाई कीजिए, सुबह मॉर्निंग में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन याद होगा। तो ये सारी चीज़ें यानी ये चार चीज़ें यदि आप फॉलो करते हैं तो 95 लाने से कोई भी नहीं रोक सकता। समझ में आ गया। सेल्फ स्टडी, क्वेश्चन बैंक से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़िए, मॉडल पेपर ज़्यादा से ज़्यादा हल कीजिए और सही से रिवीजन करिए। समझ में आ गया। ये सारे जो तरीके हैं बताए गए बहुत ही ज़्यादा ऑथेंटिक तरीके हैं। यही तरीके क्या है टॉपर भी अपनाते हैं, वो कुछ अलग नहीं करते। अलग क्या रहता है, बस माइंडसेट अलग रहता है और उनको लिखने का तरीका पता होता है कि कैसे लिखा जाता है। ये क्या पांच टॉपिक ऐसे हैं जो हमने बताए हैं आपको, जब फॉलो करेंगे और टाइम टेबल सबसे ज़्यादा इसमें जो सबसे पावरफुल है वो आपका टाइम है।
टाइम के अनुसार जब आप काम करेंगे, टाइम पर आप जब समय देंगे अपने आपको, जब आप टाइम पर समय देगा तो टाइम भी आपको क्या है, एक स्ट्रॉन्ग बनाएगा, यानी स्ट्रॉन्ग आदमी बनाएगा, मैन बनाएगा। देखिए मात्र एक महीने में board exam की कैसे तैयारी करें, 5 तरीके हमने बता दिया है। अभी तक जो भी विद्यार्थी कुछ नहीं पढ़े, किताब नहीं पढ़े, तो अभी से किताब लेकर बैठ जाइए और तैयारी में लग जाइए। समझ में आ गया? और जिनको कुछ भी नहीं आता board exam में कि हर एक सब्जेक्ट में कैसे तैयारी करें, हमने वीडियो बना रखा है, जाकर आप चैनल पर देख लीजिएगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय।